हलो फ्रेंड आपका स्वागत है मेरे यूट्यू चैनल हिंडिय अड्वाइस में जो भी हमारे CSC फेली भाई है उनके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है अपडेट है यह आधार सेंटर के रिगार्ण जो लोग की अधार सेंटर लेना चाहते हैं उनके लिए बहुत ही पहले मैं ओफिस्यल नोटिफिकेशन बता देता हूँ क्या आया हुआ है देखे फ्रेंड आपके सामने दिख रहा होगा इसमें लिखा हुआ है विएलीज हूँ आर बीसी थोरो CSC एंड हाइविंग ब्रॉडबेंड कनेक्शन विथ एस्टेटिक आईपी बत जो भी विए हैं जो CSC के दोबारा बीसी हैं और उनके पास एस्टेटिक आई भी है ब्रॉडबेंड का तो कैन कॉंटेक्ट दियर CSC एस्टेट टीम फोर दियर यूस्यल एक्टेवेसर वो लोग अपने CSC के एस्टेट टीम से कॉंटेट कर सकते हैं और यूसील का अपना एक्किवेशन करा सकते हैं इस्टेट अधार सेंटर चालू हो जाएगा एक्टिवेशन होने के पाद इस्टेट में आपको अधार के जो भी अपडेट है डिमोग्राफिक अपडेट का आपको सर्विस मिलता है आगे भी इसमें लिखा हुआ है इस्टेवेशन एक्टिवेसर इस शीरी ऑ कोई आपसे पैसा का डिमांड कर रहा है तो आप लोग इसके रिगार्डिंग कर सकते हैं आगे भी लिखा हुआ है कोई भी अगर पैसा चार्ज करता है तो उसके खिलाफ एक्टिवेशन लिया जाएगा तो आप लोग भी अगर CSC के BC हैं और आपको पास से स्टेटिक आई देखे फ्रेंड एक और अपडेट अभी आया है त्यागिस अने दिया हुआ इसमें लिखा हुआ इंप्रोटेंट मैसे CSC नेभर चार्ज वेली फोर बेंक बीसे और अधार सर्विसे वह से बेंक बीसे के लिए या अधार सर्विसे के लिए कोई चार्ज नहीं लेता है ने अधार बेंक बीसी और अधार सेंटर के लिए पैसा का मांग करता है तो आप अपने एस्टेट टीम को इसके रिगार्णी रिपोर्ट कर सकते हैं उन पर बहुत ही जवरदस्ट एक्सर्म लिया जाएगा ति बहुत ही इंप्रोटेंट अपडेट है और आप लोगों पास ब आएंगे वहाँ पर अपना CAC ID के द्वारा लोग इन करें लोग इन करने के ऐसे अप्सन आ जाएगा यहां पर पूरे इंडिया के सब कुछ आ जाएगा जो भी आपका एस्टेट है उस्टेट के जो भी एस्टेट टीम है उनसे आपको कर सकते हैं आपने नंबर है रियरेक के लिए वह हैं हमारे पास आप मेरा इस्टेट कर देजिए बहुत ही असानी से आपका डॉक्मेटेशन होने पर आपका केडिशल बन जाएगा आपका अधार सेंटर चालू हो जाएगा बहुत ही गूट नहीं हुझे कि वीडियो अगर आप लोग अच्छा लगा हो तो जो सेंटर कीजिएगा सभी भेली को पास पहुंचना चाहिए जो भी अधार सेंटर लेना चाहिए और मेरे चैनल को जो सबस्कार कर लेज़ेगा क्योंकि मैं हम ऐसा ऐसे ही मैं नए ने निटिकेशन वाले वीडियो लाते रहता हूँ धन्यबत रहें